वेलकम टू ब्लोगिंग टेक्स और इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि कैसे आप ब्लोगर पे बटन एड़ कर सकते हो आपको ब्लोगर पे बटन डाउनलोड लिंक लगानी है डेमो बटन लगानी है किसी भी टाइप की बटन लगानी है कुछ भी टाइप हो तो वो आप कैसे एड़ करोगे तो इस वीडियो में मैं आप लोग को सिखा दूंगा तो नए हो तो मेंकिर चैनल को सब्सक्राइब कर कर लेना एस बेल के अगन पर प्रेस कर लेना, अगर आपको बीडियो अच्छी लग है, तो वीडियो को भी लाइक का देना, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है कोई एरर आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में लिक सकते हो बाकी इंस्टाग्राम पे मुझे पूँ सकते हो लिंक डिस्क्रिप्शन में एबलेबल है बाकी टेलेग्राम गरुप को भी जोईन कर सकते हो क्योंकि वहां पे मैं प्रीमियम थीम बगेरा देता रहता हूँ बिल्कुल फ्री आप कोस्ट तो चलो यार वीडियो को फटावट से स्टार्ट करते हैं हम लोग और देखते हैं कैसे आपको बटन लगानी है तो सबसे पहले हम लोग एक पोस्ट क्रिएट कर लेते हैं ब्लॉगर पे जाके और ये ब्लॉगर का डेस्बो की पे लिखने था सब कुछ मैं बता चुका हूँ ठीक है तो आपके लिए ये बलॉग बनाया गया है तो यहां पे हम लोग आ जाते हैं सबसे पहले कोई पोस्ट क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है, जिसमें हम लोग देख लैं तो यहाँ पे मैं न्यू पोस्ट पे क्लिक करता हूँ और डेमो बटन लिख देता हूँ ठीक है इसका जो टाइटल है वो डेमो बटन नाम से दे देता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सब्सक्राइब टू ब्लॉगिंग टेक्स ठीक है कर लेना यार ठीक है सब्सक्राइब टू ब्लोगिंग टेक्स कर लेना यार है तो चलो अब हम लोग देखते हैं कि कैसे आपको बटन्स बगएरा एड़ करनी है ब्लोगर में तो सबसे पहले न्यू विंडो पे जाना है और यहाँ पे लिखना है बूट स्ट्रैप ठीक है यहाँ पे सर्च कर देना है और यह जो मैं मेथेड बता रहा हूँ यह आपके हमेशा काम आने वाला है अगर इन फ्यूचर कोई भी चीज़ें अपडेट हो जाते हैं तो हमेशा काम आएंगी यह चीज़ें ठीक है så simple आपको इसको copy कर लेना है और ちopy करने के बाद आपको यहाँ पे बिलॉगर का ज्यू आपका dashboard a theme section उसको open कर लेना है तो मैं आपको open करके दिखा देता हूँ यहाँ पे theme पे आना है आपको और यहां पे customize के side में एक arrow दिख रहा होगा ठीक है? down arrow दिख रहा होगा उस पे click करना है और edit HTML पे आपको आ जाना है और यहां पे आपको head find करना है ठीक है? कैसे find करना है? सबसे पहले कहीं भी आपको click कर देना है एक simple सा click कर देना है Ctrl F प्रेस करना है और एक head tag लिखना है जो मैं लिख रहा हूँ ठीक है? देखो एक head tag लिखा है मैंने तो मैं आपको zoom करके दिखा देता हूँ यहां पे ठीक है? यह रहा head tag ठीक है? और इस head tag के नीचे आपको यह code paste करना होगा तो simple आपको head tag आपने जैसे सर्च किया तो आपको enter प्रेस करना है तो जहां भी आपका head tag होगा वो highlight होगा जाएगा simple आपको head के आँगे आप mouse क्लिक करना है ठीक है? और then enter दे देना है आपने जो भी code copy किया है आपको paste कर देना है अभी देखो यह code है वो open है ठीक है और अभी यह close tag नहीं है तो simple हम लोगों को इस tag को close करना है देखो दोनों तरफ से open है कोई close tag नहीं लगाए देखो जैसे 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 मैं आपको example के लिए यहाँ पर दिखा देता हूँ जैसे यह script है ठीक है यहां पर यह जो लिखा हुआ है इसके आंगे slash लगा देना है आपको दिख रहा होगा मैं जूम और कर देता हूँ तो यहां पर आपको slash लगा देना है और यहां पर आने के बाद आपको simple एक और enter देना है और वहीं bootstrap पर आपको जाना है और यह जो JS का बंडल आ रहा है ठीक है सिंपल आपको यह कॉपी कर लेना यह जो टैग है JS का ठीक है जावा स्क्रिप्ट का जो यह कोड है उसको कॉपी कर लेना आपको और यहाँ पर आने के बाद आपको जहाँ पर आपने एंटर दिया था head tag के नीचे उसको भी आपको paste कर देना है ठीक है और इसको मैं reset कर लेता हूँ पूरा जूमिन को और save पे आपको simple click कर देना है अगर आपको कोई error आती है तो code check कर लेना या आपने अगर code close नहीं कर आए तो close भी कर लेना उसको ठीक है और यहां पर आपको button find करना है, बटन पर आपको simple click कर देना है, और नीचे आपको जाना है, नीचे जाना है, यहां पर link वाले button होगी, यह देखो simple button है, यहां पर हम लोग link वगएर एड़नी कर सकते हैं, जैसे आपको कोई download button लगानी है, और किसी चीज को redirect रना है, तो नहीं क होगी, ठीक है, तो simple आपको इन में से कोई भी button copy कर लेनी है, जो आपको अच्छी लगए, ठीक है, तो यहां पर यह दो button दिये गए है, मैं दोनों को copy कर लेता हूँ, और अपने post के section में आना है, ठीक है, post के section में, ना कि HTML के section में, simple आपको इस pencil पे click करना है, और HTML view पे जान simple आपको, आपने जो भी code copy करें है, उनको paste कर देना है, और यहां पर हम लोग preview देख लेते हैं, और अब जो भी चीज़े चेंज करनी है, वो मैं आपको बता दूगा, तो जैसे ही आप preview पे click करेंगे, तो यहां पर देख सकते हो, यह जो दो button है, वो add हो गए है, अब हम लो subscribe, और नीचे देता हूँ, मैं blogging text, जिसे आपको idea हो जाए, ठीक है, लिंक की जगह मैं blogging text select देता हूँ, और अपने जो चैनल का URL है, उसको मैं copy कर लेता हूँ, home, और post में यहां पर जो has लगाया है, यहां पर जो double code लगए है, उनके बीच में आपको यह जो link है, वो डाल देना है, आपकी जो भी link है, आपकी downloading link है, या demo, दिखाना है, किसी भी type की link है, आपको वो paste कर देना है, then आपको again publish पे click कर देना होगा, और यह जो buttons है, वो responsive है, तो यहां पर देख सकते हो, subscribe का भी button आगया, और blogging text का भी button आगया, तो अभी हम लोग इसको publish कर देते हैं, और देख लेते हैं, यह जो button है, वो हमारे काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, तो इनको हम लोग देख लेते हैं, simple, तो सब्सक्राइब पे हम लोग क्लिक करके देखते हैं तो देखते हैं यह कहां रिडारक्ट करता है तो देख सकते हो यह हमारे चैनल पे ही रिडारक्ट हुआ है ठीक है और यहां पे ब्लॉगिंग टेक्स पे क्लिक करते हैं तो यह देखते हैं कहां पे रिडारक्ट होगा त तो फिर मैं मिलता हूँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक कियर